इन दिनों इन दौर में धर्म को लेकर राजनितिक सियासत लगातार जारी है। बाजपा के हर घर भगवा घर घर भगवा अभ्यान की तर्ज में। कॉंग्रेस ने राम नौमी पर हर घर दीपक घर घर दीपक नारे के साथ एक बड़ा अभ्यान शुरू किया है। इस दौरान कॉंग्रेस शहर के हर वार्ट में पांत सो घरों तक दीपक का वितरन करेंगी। उत्सव मनाया जाता है। और राम नौमी को दीपावली की तरह बनाने के उत्देश्य से इस अभ्यान की शुरूआत की जा रही है। इसके लिए विशेश रूप से दीपक बनवाय गये हैं और विशेश बॉक्स भी बनवाय गया है जिसमें दीपक के साथ एक ध्वजा भी दी जाएगी। नो दिन के अराजना के बार नौमी पर प्रभुशी राम का चेत्रमाह में जन्मोसो आता है। इस पार्टी गर-गर ध्वजा देगी और घर-गर बीपक का विद्रण करेगी। इस तरह हम दीपोसो परो मनाते हैं दीपावली पर वैसे ही प्रभुशी राम के जन्मोसो को भी हम धुन्धाम से मनाएं। यही सबीर जिन्धु धरम के समाज के लोगों से हमारा पीवेद है। मैं विद्रे खंडिलवाल परवक्ता इंदोर शहर कॉंग्रेस कमी की। वही कॉंग्रेस के इस वयान पर बीजेपी ने परटवार करते हुए कहा है कि राम सभी जगह पुझनी है और इसके लिए किसी प्रकार की अभियान की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि कॉंग्रेस के द्वरा नया अभियान शुरूर किया जा रहा है तो उसे सही भावना के साथ किया जाना चाहिए। बहुत भव्यदिव्य तरीके से मनाते हैं तो इसका पॉलिटिकल स्टंड करने की कॉंग्रेस को जरूरत नहीं है, हाँ, मगर अच्छा है जा पर कृपा राम की होई तापर कृपा करे हर कोई, अगर वो सही में शुद्ध अंतकरण से और मन से प्रभूश्री राम के चरण और तुष्टी करन की राजनीती से बचेंगा है, अन्दार से अंचुल मुकाती की रिपोर्ट